नमस्कार, मैं हूँ अमीश देवगन और आप देख रहे हैं Aar Paar. आज संसद में विपक्ष की सियासत का अद्भुत नजारा देखने को मिला। 200 सांसद नोटबंदी के खिलाफ साथ खड़े थे। सरकार को घेरने की कोशिश हो रही है, लेकिन सबके सुर और ताल बिखरे हुए थे, क्योंकि विपक्ष शायद थोड़ा कंफ्यूज है। कोई जेपीसी की मांग कर रहा है, कोई कह रहा है कि नोटबंदी वापस हो जाए यानी रोल बैक हो जाए, तो कोई कह रहा है कि कुछ दिनों के लिए फैसला टाल दिया जाए। लेकिन इसी बीच राहुल गांधी ने अरविंद केजरीवाल की बात को फॉलो करा और बड़ा आरोप लगा दिया। राहुल कह रहे हैं कि यह नोटबंदी एक बड़ा स्कैम है, लेकिन सवाल सरकार पर भी है, क्योंकि संसद चलाना सरकार की बड़ी जिम्मेदारी है। तो क्या पीएम के बोलने से विपक्ष की यह नोट leela बंद हो जाएगी? आज इसी मुद्दे पर होगा Aar Paar, क्योंकि ऐसा लग रहा है सियासत की इस नोट leela में मोदी वर्सेस ऑल है, यानी मोदी वर्सेस समूचा विपक्ष है।
नाच गाना हो रहा है, वहाँ भाषण दे सकते हैं। Opposition के 200 एमपीज यहाँ खड़े हैं। 200 एमपीज कह रहे हैं कि हम चाहते हैं कि हमारे प्रधानमंत्री आकर लोकसभा में देश को बताएँ उन्होंने ये डिसीजन क्यों लिया।
पहले तो राहुल गांधी जी ये बताएँ कि वो कितने दिन सदन में बैठते हैं। जो प्रधानमंत्री जी को ये कहते हैं कि वो सदन में बैठ के बहस सुने।
ये नजारा है नोटबंदी पर विपक्ष की गोलबंदी का। तेरह पार्टियों के 200 सांसदों ने सरकार को दो टूक संदेश दे दिया है कि नोटबंदी के खिलाफ हम साथ साथ हैं।
जो इन्होंने यह कच्चा बिना तैयारी के जल्दबाजी में फैसला लिया है, तो केंद्र की सरकार को और खास तौर से माननीय प्रधानमंत्री जी को देश की जनता से माफी मांगनी चाहिए।
नोटबंदी का, का दर्द नहीं है और काले धन पे जो ना, की जो नाकेबंदी हुई है उसका दर्द है, तो उसे भी बताएँ कि क्या दर्द है उनको। हमारे अभी यही हमारा ये कहना है कि बात का बतंगड़ बनाने के बजाय उन्हें जो है वो सदन में, संसद में आप चर्चा करनी चाहिए।
विपक्ष चाहता है कि संसद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नोटबंदी पर चर्चा करें और चर्चा नियम छप्पन के तहत हो, जिसमें चर्चा के बाद वोटिंग होती है और निंदा का प्रावधान भी होता है।
जबकि सरकार नोटबंदी पर सिर्फ चर्चा चाहती है, वोटिंग नहीं। यह भी साफ कर दिया गया है कि सरकार की तरफ से वित्त मंत्री अरुण जेटली जवाब देंगे।
अच्छे दिन के लिए पहले वोट लिया, उसका बाद जनता को नोट लूट लिया, उसका बाद जनता को नोट लूट लिया, फिर वोट आ रहा है, मोदी जी जा रहा है।
तो क्या विपक्ष इसे ईगो की लड़ाई मानकर सियासत में जुटा है? आखिर विपक्ष को चाहिए क्या? मुद्दा नोटबंदी का है या फिर प्रधानमंत्री के चर्चा में शामिल होने का? आज इसी मुद्दे पर होगा Aar Paar.
और इसी सियासत की note leela पर आज विश्लेषण देखिए और विश्लेषण देखिए विपक्ष की note leela पर। एकजुट विपक्ष, लेकिन बिखरे हुए हैं सुर। नोटबंदी पर जनता का हाथ सरकार के साथ दिखाई दे रहा है। ज्यादातर सर्वे में जनता मोदी सरकार के साथ दिखाई दे रही है। रिसेंटली जो सर्वे रिलीज हुए हैं, पीएम के और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बोलने से अगर विपक्ष की note leela खत्म हो सकती है तो सरकार ऐसा क्यों नहीं करती? अब मैं रुख करता हूं सीधा अपने पैनलिस्ट का। मेरे साथ आज की इस डिबेट में अधीर रंजन चौधरी हैं, जो कि सांसद है कांग्रेस पार्टी के, फॉर्मर मिनिस्टर हैं। मेरे साथ संबित पात्रा है, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता। मेरे साथ महुआ मोइत्रा है, प्रवक्ता टीएमसी की, और मेरे साथ आशीष खेतान है, प्रवक्ता आम आदमी पार्टी के। खेतान साहब, सबसे पहला सवाल आपसे ही पूछते हैं, और पहला सवाल आपसे आज यही है मेरा, और बहुत सीधा और सरल है। क्या आपको लगता है और किस आधार पर, क्योंकि अरविंद केजरीवाल ने कहा और फिर राहुल गांधी ने उसको फॉलो कर लिया कि ये एक स्कैम है, क्या ये बोलने के लिए स्कैम है जैसा आप अक्सर कहते हैं, आप तो हर चीज को स्कैम के साथ जोड़ देते हैं, या फिर इसमें कुछ तथ्य छुपे हुए हैं? What is your take Ashish Khetan, why this is scam?
देखिए, आपको बिल्कुल सबके सबसे पहली बात तो यह है कि जैसे ही नोटबंदी की खबर आई, उस खबर के आते ही स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने करीब सात हजार करोड़ रुपए तिरसठ बड़े उद्योगपतियों के माफ कर दिए, राइट ऑफ कर दिए, पूरी तरीके से माफ कर दिए, जिसमें बारह सौ करोड़ रुपए विजय माल्या के थे। एक लाख चौदह हजार करोड़ रुपए ये सरकार, मोदी सरकार पहले ही बड़े लोगों के माफ कर चुकी है। अगर काला धन वापस लाना ही है तो काला धन सबको पता है कि देश में कुछ बड़े लोगों के पास है, तो उन पर कार्रवाई ना करके पूरी देश की जनता पर यह कार्रवाई करना कहाँ तक सही है? और इसकी इसीलिए ये संशय पैदा होता है कि एक तरफ बड़े लोगों के लोन माफ किए जा रहे हैं, छोटे किसान के लोन माफ करने के लिए सरकार के पास पैसे नहीं है, दूसरी तरफ नोटबंदी का ऐलान करके सरकार आ,
नहीं, आशीष, आशीष, एक बात का जवाब दीजिए आप। आपको ये स्कैम दिखाई दे रहा है, आप, आपको ये स्कैम दिखाई दे रहा है, आप इसको रोल बैक कराना चाहते हैं, आपको जनता की तकलीफ का दर्द है या फिर दर्द कुछ और है, मर्ज आप कहीं और निकाल रहे हैं, ऐसा तो नहीं है कहीं? आशीष,
अब मैं पिछले दिनों हाँ मैं पिछले दिनों उत्तर प्रदेश भी गया था, गुजरात भी गया था।
जी
गुजरात का किसान हो, चाहे उत्तर प्रदेश का व्यापारी हो, उत्तर प्रदेश का किसान हो, बनारस का बुनकर हो, हर आदमी आज परेशान है क्योंकि 20-25 दिन से सबके काम रुक गए हैं। किसान बीज नहीं खरीद पा रहा है, किसान फर्टिलाइजर नहीं खरीद पा रहा है, फसल नहीं बेच पा रहा है, छोटे से बड़ा व्यापारी अपनी अपना सामान नहीं बेच पा रहा है और उसका टर्नओवर पूरी तरीके से बंद हो गया है।
जी जी।
और अब ये लग रहा है, तमाम अर्थशास्त्री कह रहे हैं कि देश मंदी में चला जाएगा और नेगेटिव में जीडीपी चला जाएगा। मेरा सवाल सिर्फ इतना है, हमारी पार्टी पूछना चाहती है कि आखिर सरकार का गेम प्लान क्या है?
मुझे समझ नहीं आ रहा आपका कंफ्यूजन क्या है। खेतान साहब, खेतान साहब, खेतान साहब, खेतान साहब, खेतान साहब, मुझे समझ नहीं आ रहा आपका कंफ्यूजन क्या है।
गेम
अभी आप अभी आप स्कैम से इकोनॉमी पर आ गए, उससे पहले आप इसकी सियासत पे थे, पहले आप रोल बैक पे थे, अब कहना क्या चाह रहे हैं? अगर आप एक लाइन में मुझे बता पाए आपकी डिमांड क्या है, आपकी डिमांड क्या है, आम आदमी पार्टी चाहती क्या है?
मैं कहना सिर्फ
दस सेकंड सर।
मैं एक हाँ मैं एक लाइन में यह कहना चाह रहा हूं कि यह सरकार इतनी नासमझ नहीं है कि उसके इस फैसले से इतने बड़े स्तर पे पूरे देश में तबाही फैल जाएगी।
जी
तो इसलिए यह फैसला क्यों किया गया है, किसकी मजबूरी में किया गया है, किसके दबाव में किया गया है, किसको फायदा पहुंचाने के लिए किया गया है, और सरकार का गेम प्लान क्या है, प्लानिंग क्या है, कैसे अर्थव्यवस्था को वापस पटरी पर लेकर आएंगे।
जी ओके, ये आपका सवाल, ये अब आपने नया चैप्टर खोल दिया, आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया, आपने एक नया चैप्टर और खोल दिया। मैंने आपसे चार सवाल पूछे, उन चार सवालों में आपने चार नए चैप्टर खोले। अब मैं संबित पात्रा का रुख करता हूं and nobody will intervene. Sambit Patra, my straight question to you. First Arvind Kejriwal said it is a scam. पहले अरविंद केजरीवाल जनाब ने कहा यह स्कैम है, अब राहुल गांधी को यह स्कैम दिखाई दे रहा है। कोई कह रहा है इससे अर्थनीति खराब हो जाएगी, लेकिन इसके उलट जो अभी कुछ न्यूज़पेपर्स ने सर्वे करे हैं, इसके उलट जो कुछ वेबसाइट ने सर्वे करे हैं, ज्यादातर सर्वे सरकार के पक्ष में आ रहे हैं। क्या आपको लगता है या तो सियासत की यह नोट leela है और दूसरी तरफ जनता और जनार्दन इस फैसले में आपके साथ खड़ी है, या फिर साथ खड़ी हुई अभी तो दिख रही है, थोड़ी परेशानी सहकर, लेकिन परेशानी बढ़ेगी, सितम बढ़ेगा तो जनता भी बदल जाएगी।
देखिए अमित जी, मैं दिल से कहूंगा जो कहूंगा, और मैं सभी का सम्मान करता हूं। पैनल में जो बैठे हैं, तीन लोग मेरे अलावा और बैठे हैं और तीनों मेरे विरोध कहेंगे यहाँ पर। आप देखिए, एक बात जनता भी समझती है और जानती है कि जब सच की लड़ाई होती है वो बहुत दुखद वाली लड़ाई होती है, बहुत कष्टदायक लड़ाई होती है, अकेले लड़ना पड़ता है। वो बंगाली में मोइत्रा जी बैठी हैं, आप उनसे पूछिए, बंगाली में एक कहावत है, गाना है, रविंद्र संगीत है, जबे तोर डाक सुने के नाय आसे तोबे एकला चालो रे।
जी
पुकारो, सबको पुकारो कि चलो हमें सुधारना है सिस्टम, अगर कोई ना आए फिर अकेले चलने की हिम्मत रखो। ये हिम्मत अकेले चलकर देश के अर्थनीति को सुधारना, भ्रष्टाचार को समाप्त करना और भ्रष्टाचार को सर के बल पे हेड ऑन उससे कोलिजन करके भ्रष्टाचार को समाप्त करना, ये बाकी लोग करते थे, बोलते थे केवल कि हमें करना है, हमें ये सब करना चाहिए।
जी।
नरेंद्र मोदी जी ने करके दिखा दिया। सबको पता था कि कैंसर
मैं इसी बीच संबित आपको रोकना चाहूँगा। बड़ी डेवलपमेंट, बड़ी खबर जो नरेंद्र मोदी ऐप, ऐप से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनता की राय मांगी थी, देश की राय मांगी थी, वो सर्वे सामने आ गया है और 90% लोग नोटबंदी को सही मानते हैं, 98% लोग कहते हैं देश में काला धन है। यानी ये सर्वे जो सर्वे नरेंद्र मोदी ऐप के जरिए हुआ था, पीएम नरेंद्र मोदी सर्वे, जनता जनार्दन इसको देश के पक्ष में मान रही है। अब मैं सीधा चलता हूं महुआ आपके पास और आपका रिएक्शन इसमें लेता हूं।
मैं कंप्लीट कर लूं अमीश जी, मैं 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 कंप्लीट कर लूं, कुछ सवाल कुछ सवाल उठा जी देखिए आप मैं मैं कहूंगा, मगर इससे पहले आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता ने एक सवाल उठाया था और गलत इंफॉर्मेशन दी थी, उसे दुरुस्त कर दूं।
किस जनता की लड़ाई? जी संबित 20 सेकंड, संबित 20 सेकंड, 20 सेकंड, 20 सेकंड संबित, इस सर्वे पर आप क्या कहते हैं?
उन्होंने कहा कि अमीर लोगों के लोन्स को राइट ऑफ कर दिया गया है, विजय माल्या के लोन को राइट ऑफ कर दिया गया है। देखिए, देश की जनता सुन रही है, राइट ऑफ और माफ करने में फर्क होता है। राइट ऑफ का मतलब क्या होता है? मतलब एक कॉलम से हटाकर दूसरे कॉलम जहां की ज्यादा पुलिस विजय माल्या के खिलाफ पड़ेगी और उसके पैसे को वसूल करेगी। पैसा कांग्रेस ने दिया था, तीन हजार करोड़ रुपए मनमोहन सिंह जी ने 2013 में सैंक्शन किया था, सारा का सारा कांग्रेस ने दिया था, हम वसूल कर रहे हैं, 6000 करोड़ वसूल कर लिया है, तो माफ नहीं किया है।
जी okay
दूसरी बड़ी बात, अरविंद केजरीवाल जी क्यों इतने बौखलाए हुए हैं? उनके 3000 करोड़ से अधिक रुपए जो काले धन के रूप में उन्होंने इकट्ठे किए हैं, प्याज घोटाला, एडवर्टाइजमेंट घोटाला, पंजाब में चुनाव लड़ने के लिए, वो सारा पैसा अब रद्दी बन गया है। तो स्वाभाविक है कि बहुत बौखलाहट होती है।
ओके ओके आशीष खेतान का रिबटल, रिबटल आशीष खेतान 20 सेकंड में रिबटल जन महुआ मोइत्रा। और आपने अभी जनता का सर्वे देख लिया, क्या आ रहा है? 90% नोटबंदी को सही मानते हैं, क्या कहते हैं अब आप?
देखिए
आप तो रायशुमारी पे बहुत बिलीव करते हैं।
देखिए पहली बात तो कि मुझे लगता है कि जी, तो पहली बात तो यह है कि अगर सरकार के पास इस तरह की जानकारी है कि आम आदमी पार्टी के पास तीन हजार करोड़ रुपए का कोई फंड रखा हुआ है, तो ये सरकार देश के साथ गद्दारी कर रही है, वो तीन हजार करोड़ रुपए सीज ना करके, पहली बात। दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं कि ये सर्वे वगैरह ठीक है, प्रधानमंत्री अपना सर्वे करा सकते हैं, हम अपना सर्वे करा सकते हैं। जो सबसे सही माध्यम है देश की नब्ज जानने का वो संसद है, क्योंकि सं...
नहीं, ये जन जन की बात नाम का सर्वे है, आप भी इसमें वोट डाल सकते थे।
मेरी बात सुन लीजिए अमीश, मैं आपकी बात समझ रहा हूं। फिर चुनाव कर, हम चुनाव क्यों कराते हैं? हम लोकतांत्रिक देश क्यों हैं? हम पार्लियामेंट में लोगों को क्यों चुन के भेजते हैं? लोग क्यों वोट डालते हैं? इसलिए क्योंकि हमारा एमपी पार्लियामेंट में जाकर हमारी आवाज रखता है, इसलिए हम साल में तीन सेशन करते हैं। तो इस समय जनता की आवाज अगर जाननी है तो संसद में बहस होनी चाहिए और संसद में प्रधानमंत्री आए, एमपीज की बात सुने और अपना जवाब दे, जिससे देश जानेगा, देश सुनेगा।
Okay some okay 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 I got your point I got your point.
We are a liberal democracy, constitution संवैधानिक लोकतंत्र है।
आप कह रहे हैं कि लेकिन लेकिन प्रधानमंत्री तो आज संसद में थे, प्रधानमंत्री जो आज संसद में थे, लेकिन 200 विपक्ष के सांसद संसद के बाहर थे आज, वो घेराव कर रहे थे, वो अलग बात है। अब मैं दोबारा रुख करता हूं जन जन की बात सर्वे का, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ऐप के जरिए आया है। महुआ मोइत्रा, आप तो जन जन की बात लेकर ही सड़कों पे उतरे हैं आप लोग। ममता बनर्जी बंगाल का काम छोड़कर दिल्ली में घूम रही हैं, दिल्ली के चक्कर लगा रही हैं, अरविंद केजरीवाल साहब के साथ मंडी में भी जा रही हैं। क्या आपको लगता है ये जो सर्वे रिलीज हुआ है, ये सर्वे कहता है कि करीब करीब 90 परसेंट लोग तो खुश हैं नोटबंदी से,
आप बोले
फिर आप प्रदर्शन किसके लिए कर रहे हैं? जनता के लिए या अपने लिए?
एक मिनट, आ,
कसक क्या है, दर्द क्या है आप लोगों के दिल में?
आ, आपका कनेक्ट आ, आपका एक अमित जी, आपका कनेक्शन बार बार जा रहा है, आप सुनाई दे रहा है आपको?
जी बिल्कुल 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 महुआ, गो अहेड।
सुनाई दे रहा है? अच्छा, ये जो आप अच्छा ये जो आप कह रहे हैं सर्वे ना, ये बीजेपी वाली जो बात है, इनके सर्वे, इनके मीटिंग्स, इनके सोशल मीडिया, मुझे लगता है ये कोई और भारत में इन लोग रह रहे हैं, क्योंकि हम जो लास्ट जानते हैं, और हम गलत हो सकते हैं पर मुझे लगता नहीं है मैं कि गलत बोल रही हूं, हम जो लास्ट देखे इंटरनेट पेनेट्रेशन इंडिया में 35% था, मतलब 125 करोड़ में से 35% लोगों के पास इंटरनेट एक्सेस है। ये जो मोदी वाली ऐप हुई, बहुत ज्यादा होने से 10% लोगों के पास भी नहीं है। तो आप यहाँ पे 1 करोड़ 2 करोड़ कितने ऐप में ऐप में सर्वे आए, आप उससे कह लें, उससे उसका 90% में कह दिया कि ये हाँ है। ये जो हनुमान का हनुमान जी का जैसा है, हानि हानि में 5 लाख, तो 125 करोड़ लोगों में से 5 लाख लोगों ने प्रधानमंत्री को हाँ कह दिया, तो बस आपकी आपको और कुछ की दरकार नहीं है।
24 घंटे में 5 लाख लोगों ने अपनी राय दी है।
हनुमान जी का जैसा वानर सेना था, वैसे बीजेपी के ट्रोल सेना होते जो यूपी में हर जगह बैठ के ना ट्रोल करते हैं सोशल मीडिया में। तो ये जो ये सर्वे है, अगर आप 5 लाख लोगों के बात कहते हैं 125 करोड़ के बाद और हमारा कोई काम ही नहीं है, तो फिर बात क्या है?
ओके,
हमारा सदन चल रहा है, ये रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है, ये डायरेक्ट डेमोक्रेसी नहीं है।
नहीं आपकी लड़ाई किसके लिए? मैं महुआ जानने की कोशिश कर रहा हूं। Your fight is for whom? My straight question to you ma'am.
मैं उनके My are okay
आप तो बंगाल की राजनीति करते हैं, बंगाल छोड़ के आप दिल्ली में हैं, ये लड़ाई किसके लिए है महुआ मोइत्रा आपकी? ये लड़ाई किसके लिए?
एक मिनट, आ, हम बंगाल हम बंगाल के राजनीति करते हैं, पर या आप जैसे नोटबंदी लगाया, आपने जंतर मंतर के आसपास नाकाबंदी नहीं लगाए हुए हम लोगों के अगेंस्ट में, नाकाबंदी आपकी नहीं हुई है अभी तक।
जी
कल पता नहीं बीजेपी वो भी कर सकता है, पर आज तक तो नहीं है। Number one.
okay okay
number two, हम नेशनल पार्टी है, हम नेशनल पार्टी है, हम जहां भी चाहे मीटिंग कर सकते हैं। और ये जो मुद्दा है, ये गरीबों का मुद्दा है ऑल ओवर इंडिया, इसीलिए हम उसी के लिए बोल रहे हैं।
आराम आराम से बोलिए, आराम आराम से बोलिए।
okay okay Sambit Sambit Sambit,
देखिए, ये तो ब्लैक मनी का नाकाबंदी हो रहा है। जिसके पास ब्लैक मनी है और उसका नाकाबंदी हो गया है, वो लोगों के रिएक्शन को आप देख रहे हैं। अब देखिए, पांच लाख लोग क्या रिप्रेजेंटेटिव नहीं है? क्या पांच लाख लोग इंडिया में मायने नहीं रखते हैं? पांच लाख लोगों ने रिस्पॉन्ड किया है पॉइंट बाय पॉइंट और कहा है कि हमें दिक्कत तो है, मैंने पूरा पढ़ा है, हमें दिक्कत तो है मगर हम इस दिक्कत को सहने के लिए तैयार हैं क्योंकि देश बदल रहा है। और ये सब क्या जितने बड़े-बड़े प्रवक्ता यहाँ बैठे हैं और उनके मंत्री समझ नहीं पा रहे हैं, सब जानते हैं, मगर ये शारदा और नारदा उसका क्या होगा?
जी।
ये जो काउंटरफीट करेंसी बांग्लादेश से आता था जिससे ममता बनर्जी चुनाव लड़ती थी, उसका क्या होगा?
Okay okay
तो स्वाभाविक है बहुत पीड़ा होगी और पीड़ा
okay, Mahua
एक minute, I
हो रही है।
Moitra wants to make a point.
want to say something
Mahua Moitra
ऐसे ही दिल्ली
here, एक समय,
react करना चाहती हैं।
दिल्ली नहीं आ रही हैं, ऐसे ही दिल्ली नहीं आ रही हैं।
एक मिनट। अच्छा
जब बांग्लादेश का नकली नोट से जिससे चुनाव लड़ती थी वो अब कागज बन गया है, तो दिल्ली में ये, ये देखिए, ये देश की जनता सब समझती है, वो जान पा रही है। शारदा में किसको लूटा था? गरीब लोगों को लूटा था।
जवाब सुन लो, जवाब सुन ले संबित।
कितने लोगों ने आत्महत्या की थी शारदा में?
अमीश जी, अमीश जी आप उसको बताइए फिर हम बोलेंगे।
कितने लोगों ने आत्महत्या की थी?
ओके संबित, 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 महुआ, महुआ, महुआ रिएक्ट।
अच्छा अमीश जी, अमीश जी, एक तो मुझे आश्चर्य हो रहा है कि आपके नेशनल टीवी पे बैठ के एक बीजेपी के प्रवक्ता बोला जा रहा है कि हम काउंटरफीट नोट से, ये जो आरोप है ये बहुत डेंजरस आरोप है और ये डेफेमेशन सूट के ये होने वाले हैं, हम बता दे रहे हैं इनको स्ट्रेट नंबर वन, ठीक है।
हाँ, तो डिफेमेशन करिए ना केस जाके, खाली धमकाइए मत।
एक मिनट, एक मिनट, अगर एक मिनट, अगर आपको पता है कि हम काउंटरफीट करेंसी से लड़ रहे हैं तो आप लगाइए ना, आपके तो, आपके तो बड़े वो बैठे हुए हैं, आप लगाइए ना, आपका पुलिस है, सीबीआई आपके हाथ में, ईडी आपके हाथ में, आप बैठे क्यों हैं?
हाँ तो कर तो रहे जांच वांच हर, बिल्कुल बिल्कुल, डरिए मत, डरिए मत, लगाएंगे।
आप चलिए ना, आप आरोप कैसे लगा सकते हैं? आप आरोप कैसे लगा सकते हैं? आपके जो अध्यक्ष है, नेशनल पार्टी के अध्यक्ष, ठीक है, वो जाके, वो, वो, वो जाके मर्डर केस में खुद जेल का टाइम कर चुके हैं। आप हमको कह रहे हैं काउंटरफीट
नहीं नहीं नहीं, आप
बहस किसके ऊपर है?
नोट, आप हमसे कह रहे हैं
गलत हैं, चार्जशीट भी नहीं हुआ है उसमें, पता है आपको?
वो चार्जशीट क्योंकि, क्योंकि सी चार्जशीट, क्योंकि
चार्जशीट तक भी नहीं हुआ है उस केस में। उसमें तो कांग्रेस ने गलती से
हम अमित शाह
चार्जशीट,
फंसाने की कोशिश
पे बहस कर रहे
क्योंकि
की थी, खुद फंस गए।
हैं, हम अमित शाह पे बहस कर रहे हैं क्या?
नहीं नहीं, वो तो जैसे शारदा का पैसा पकड़ा गया फिर वो अब बौखला गए हैं ना।
आ, नहीं नहीं, हम अमित शाह पे, आमिश जी, आमिश जी, आमिश जी, आप क्या ये संबित जी को हम रोज सुनते हैं इनके बहस, ये रोज इनका बहस सुनते हैं। हम बकवास कहते हैं तो आप गुस्सा हो जाते हैं, हम बकवास
जी जी,
अरे हम रोज ममता बनर्जी को देख रहे हैं, हम बकवास कहते तो आप गुस्सा हो जाती हैं।
कहते तो आप खफा हो जाते हैं, तो हम बकवास नहीं कहेंगे।
हम भी तो रोज ममता बनर्जी को सुन रहे हैं।
मैं, मैं रुख करता हूं अब अधीर रंजन चौधरी का।
हाँ, आप
जी, अधीर रंजन चौधरी मेरे साथ है, फॉर्मर मिनिस्टर हैं, कांग्रेस के सांसद हैं। चौधरी साहब, ऐसा लग रहा है कांग्रेस पार्टी इस देश की बड़ी पॉलिटिकल पार्टी फॉलोअर बन गई है। अरविंद केजरीवाल कहते हैं स्कैम है तो राहुल गांधी कहते हैं स्कैम है। ममता बनर्जी कहती है रोल बैक, और ममता बनर्जी पूरे मोर्चे को लीड करती है और कांग्रेस एक तरह से ऐसा लगता है उस मोर्चे को फॉलो कर रही है। क्या आपको लगता है यह स्कैम है और क्या आपको लगता है कि आप इससे नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार को घेर लेंगे? क्योंकि ये ऐसा लग रहा है समूचा विपक्ष एक तरफ और नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार एक तरफ।
बात यह है, जरा सुनने की धैर्य रखिएगा। बात यह है कि जिस दिन मतलब आठ तारीख को नरेंद्र मोदी जी ये ऐलान किया कि आज रात 12 बजे की बाद सारे रद्दी बन जाएगी 500 हजार की नोट। नौ तारीख को उसके दूसरे दिन मेरे पार्टी, कांग्रेस पार्टी की तरफ से हमारा जो बयान हम लोग रखा था, हमारा जो तर्क हमें रखा था, वो ये था कि ब्लैक मनी के खिलाफ, ब्लैक मनी अगर स्टैंप आउट हो जाए तो इसके खिलाफ अगर कोई कार्रवाई हो उसमें हमारा पूरा समर्थन रहेगी, पूरा सपोर्ट रहेगी। आप थोड़ा मार्क कीजिएगा। लेकिन हम जिस सवाल पे सवाल उठाया था कि हिंदुस्तान में 130 करोड़ आबादी है, हमारा बैंकिंग इंफ्रास्ट्रक्चर उतना चुस्त दुरुस्त नहीं है, हमारा नगद कारोबार ज़्यादा होते हैं हिंदुस्तान में, क्योंकि हम यूरोप नहीं है, अमेरिका नहीं है कि प्लास्टिक मनी हम लोग इस्तेमाल करने में हैबिचुएटेड हो गए हैं, तो इसी में आम जनता को परेशानियां ना हो, यही हमारा तर्क था।
नहीं नहीं, पर मुझे चौधरी साहब, मुझे चौधरी साहब चौधरी साहब, मुझे ऐसा लग रहा है, चौधरी चौधरी साहब, बोलिए बोलिए बोलिए, कंप्लीट करिए अपनी बात, बीस सेकंड सर।
उस दिन नरेंद्र मोदी जी, देखिए बात सुनने सुनने दीजिए, बोलने दीजिए, नहीं बोलने दीजिए, बोलिए बोलिए, नहीं आप बोलिए, आप बोलिए, आप बोलिए।
चौधरी साहब,
अगर ऐसा तो हो कि मुझे बोलने दीजिए या तो आप बोल लीजिए।
मैं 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 एक एक पॉइंट रख लेता हूं।
हाँ कहिए
मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग पब्लिक का नाम ले रहे हैं, कांग्रेस पार्टी पब्लिक का नाम ले रही है, लेकिन ये पब्लिक के लिए लड़ाई नहीं लग रही, क्योंकि जो रिसेंटली सर्वेज हुए हैं, चाहे वो कुछ न्यूज़पेपर्स हो, उन उन सर्वेज के अंदर जनता तो सरकार के साथ दिख रही है।
कहिए, हाँ कहिए कहिए,
दूसरी बड़ी बात, विपक्ष किसके अम्ब्रेला की तरफ के अंडर ये लड़ाई लड़ रहा है? विपक्ष के नेता हम किसको माने? राहुल गांधी को माने, ममता बनर्जी को माने या अरविंद केजरीवाल को माने? किसको माने? मुलायम और ममता का तो, मुलायम और मायावती का तो मैं नाम ही नहीं ले रहा अभी।
हो गई आपका बात। अब अब मेरे को मेरे को बोलने, अब मेरे को,
बताइए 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 बताइए, ये कंफ्यूजन का क्या नाम दें हम?
अरे ले लीजिए ना आप, सारे को सारे नाम ले लीजिए। मेरा नहीं, नहीं, मैं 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 साफ कर देना चाहता हूँ, कोशिश तो करता हूँ साफ करने की, आपको जो रवैया उसको साफ करने का मैं कोशिश कर रहा हूँ। पात्रा जी कह रहे थे कि बंगाली गाना सुना के जो कोई अकेले चलने के मकसद में मोदी जी आगे बढ़े, सबको छोड़ के अकेले जाना चाहते हैं मोदी जी।
नहीं नहीं, आप समझ नहीं पाए। मैं तो आपको बंगाली मानता हूं, आपको तो समझना आना चाहिए रविन्द्रनाथ ठाकुर ने क्या कहा, जबे तोर डाक सुने केउ ना आसे तेबे एकला चालो रे, मैं पुकारूंगा कि आओ सब
आपका साथ इतना जनता है, आपका साथ इतना सर्वे रिपोर्ट आपका पक्ष में, अरे जरूर जरूर, मैं तो वही वही
संबित
एक
तबे एकला चलो
संबल के
साथ चलो, करप्शन
रे, हाँ
दो बंगाली है मेरे साथ,
मिटाना है, नहीं आओगे तब
वही तो मैं
महुआ भी
अकेले
मैं आपको सराहना
बंगाली है
जाके अकेले मिटाएंगे।
करता हूं, मैं मैं आपको सराहना करता हूं, अरे मैं आपको सराहना करता हूं, अरे बेकार बात, मैं तो आपको सराहना करता हूं कि आपने रविंद्रनाथ ठाकुर को जिक्र किया, उसी को बात मैं दोहराना चाहता हूं, आपको तो मैं सराहना करता हूं।
और अधीर रंजन साहब भी बंगाली है।
तो मेरा सवाल यह है, जब नरेंद्र मोदी जी क्यों ऐसा अकेला महसूस करता है, जब उनके साथ 90% सर्वे रिपोर्ट है, जब उनके पास आम जनता है, मोबाइल ऐप्स उनके पक्ष है, तो अकेला क्यों महसूस करता है नरेंद्र मोदी जी? कहाँ रो देते हैं, गोवा जाके रोते हैं, संसद के सामने रोना धोना करते हैं, क्यों ऐसा क्यों उनको महसूस होता है कि हमें अभी रोना चाहिए? तो यही आप, आपको ये जानना चाहिए कि जब जनता है उनके साथ, तो संसद में, संसद में एडजर्नमेंट मोशन में चर्चा करने में उनका क्यों इतना गुरेज होते हैं, उनको क्यों डर होते हैं कि एडजर्नमेंट मोशन में वो चर्चा ना करें?
मैं इसका उत्तर देना चाहूंगा।
देखिए, कांग्रेस पार्टी कभी ब्लैक मनी के खिलाफ नहीं है, हम तरीका के खिलाफ थे, जिस ढंग से, जिस मनमानी से,
आप ब्लैक मनी के खिलाफ,
I think
जिस
आप ब्लैक
ये
आर्बिट्ररी वे से,
मनी के खिलाफ नहीं हैं,
ये मिसफायर हो गया है।
जिस तरह ये, ये नहीं,
वो वो कहना चाह रहे हैं कि मैं ब्लैक मनी के,
ये आपने सत्य बोल दिया है, आपने सत्य बोल दिया है अधीर रंजन चौधरी जी कि कांग्रेस पार्टी ब्लैक मनी के खिलाफ नहीं है।
ये नहीं है। अरे, अरे आप सौरभ, आप गुजरात की सौरभ पटेल जी की बात तो थोड़ा करें।
वेरी गुड, कॉन्ग्रेचुलेशंस, कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने आज सत्य बोल दिया टीवी पे।
आप, आप नहीं, नहीं, ब्लैक मनी के खिलाफ नहीं है, मतलब ये ब्लैक, ब्लैक मनी के खिलाफ, अरे बेकार, ब्लैक मनी के खिलाफ जो कार्रवाई हो रहा है उसके खिलाफ नहीं हो,
तो आपने अभी तो बोला कि कांग्रेस पार्टी ब्लैक मनी के खिलाफ नहीं है। हाँ तो आ, नहीं, आपने अभी बोला, रिवाइंड करके दिखाइए कि कांग्रेस पार्टी उसका मत आ, अरे आपने आज जाने अनजाने सच बोल दिया, जाने अनजाने सच बोल दिया,
नहीं, इसका मतलब ये हो, आप, आप, आप देखिए, मिस इंटरप्रेट मत कीजिए, मिस इंटरप्रेट मत कीजिए। मैंने कहा कि ब्लैक मनी के खिलाफ नहीं, आ, बेकार, अब आप बोल सकते हैं, आप बोल सकते हैं। मैंने ये कहा कि ब्लैक मनी के खिलाफ नहीं हूं, मतलब ये जो ब्लैक मनी का जो मुद्दा आ रहे हैं, अरे बेकार, ब्लैक मनी का जो मुद्दा का चर्चा हो रहा है उसके खिलाफ हम लोग नहीं आए।
तो आपने आपने ही बोला सर, मैं थोड़ी बोल रहा हूं।
मतलब हम, मैंने, मैंने ये भी आपको स्पष्ट कर दिया था कि ब्लैक मनी स्टैंप आउट करने के पक्ष में हम है। मेरा जो बयान वो थोड़ा आप री, रिवाइंड कीजिए, मैं उसमें ये बड़ी डिस्टिंक्टली कहा, अरे मैंने ये कहा कि ब्लैक मनी को अगर ब्लैक मनी को जो स्टैंप आउट किया जा रहा है, अगर ब्लैक मनी को स्टैंप आउट करने में हम समर्थन करेगा, ये मैंने बताया, आप रिवाइंड करके देख लीजिए।
पर ये कैसा समर्थन है? पर ये ब्लैक मनी को रूट आउट करने के लिए कैसा समर्थन है? वो समर्थन दिखाई नहीं दे रहा ना संसद में ना संसद के बाहर। जी जी, मैं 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 ब्रेक लेता हूं, मैं मैं ब्रेक लेता हूं, मैं एक मैं मैं एक मैं एक ब्रेक लेता हूं, मैं एक अंतराल लेता हूं।
तो मेरा
और क्या हम ये माने जिस तरह से विपक्ष सियासत कर रहा है, सरकार इस सियासत को बंद कर सकती है अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बोल दे? क्या बोलने से बात बन जाएगी? विपक्ष को प्रधानमंत्री का बोलना चाहिए या फिर विपक्ष की मंशा कुछ और है? Aar Paar में आज देश की जनता के सवाल भी उठाएंगे ब्रेक के बाद। Aar Paar आप देख रहे हो, मेरे साथ इस पैनल में अधीर रंजन चौधरी सांसद कांग्रेस के, संबित पात्रा भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता, महुआ मोइत्रा प्रवक्ता टीएमसी की, आशीष खेतान प्रवक्ता आपके। महुआ मोइत्रा, इस दौर में मैं आपके पास आना चाहता हूं और सवाल बड़ा है। ममता बनर्जी ने तो इस मुद्दे को ईगो से जोड़ दिया है, क्या वाकई विपक्ष ने इसे ईगो का इशू बना लिया है? यह हम माने, क्योंकि ममता बनर्जी की आज जो बाइट है वो कहती है ईगो के बारे में कुछ, क्या कहना चाहती है अब इसके बारे में? ईगो किसकी है? ईगो तो देश की होनी चाहिए, नेताओं की ईगो क्यों है?
महुआ,
ये तो ये सवाल ही तो ममता जी ये सवाल ही तो ममता जी पूछ रही है प्राइम मिनिस्टर से कि देखिए हम क्या चाहते हैं। पैंसठ प्रतिशत लोगों ने इस देश में हमको, विपक्ष पार्टियों को भी तो वोट दिया है ना तो हम संसद में अगर चर्चा, हम क्या गलत चाहते हैं? हम चर्चा चाहते हैं, हम कह रहे हैं कि अगर सब आपके साथ है तो वोट हो जाए।
आप रोल बैक चाहते हैं, आप बदल रही हैं अपनी बात महुआ जी, आप रोल बैक चाहते हैं।
ना हम, नहीं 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 नहीं, एक मिनट एक मिनट, नहीं नहीं, आपने जो प्रश्न किया, सुनिए अमित जी, आप प्रश्न कीजिए, मुझे आंसर देने दीजिए, फिर आप कहिए।
जी।
बीच में बीच में आप बोलेंगे तो क्या फ़ायदा, बहस बंद कर दीजिए। रोज दिन एक ही बात। आपने क्या पूछा? आपने कहा कि ममता बनर्जी बोली कि ईगो का क्या बात है। हम कह रहे हैं कि दो चीज, हम कह रहे हैं कि हम चर्चा चाहते हैं followed with a vote in parliament, ठीक है? ये हम विपक्ष पार्टी, हम ये चाहना ही चाहते हैं। अगर सब आपके साथ है तो वोट में क्या डर है, क्या डर है? एक नंबर। दो चीज, अगर आपने ये फैसला आपने लिया किसी को नहीं पता के, कोई चर्चा नहीं करके, आज हमारे देश में तिरपन प्रतिशत लोगों के पास बैंक अकाउंट नहीं है।
नहीं, क्या मैडम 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 एक बात बताइए, मैं इस तर्क से सहमत नहीं हूं।
इक्यासी, एक मिनट खत्म करने दीजिए, इक्यासी इक्यासी प्रतिशत,
क्या ऐसे फैसले चर्चा करके होते हैं? क्या ऐसे फैसले चर्चा करके होते हैं?
हाँ होते, हाँ हाँ होते, हाँ होते, हाँ होते, एक मिनट, एक मिनट होते हैं, एक एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट,
आप बताइए, अगर ममता बनर्जी भी इस देश की प्रधानमंत्री होती और ये वो, वो ये फैसला करती तो क्या नरेंद्र मोदी को बुलाती? क्या वो सोनिया गांधी को बुलाती और फिर फैसला लेती? Not fair. क्या ऐसे फैसले, क्या ऐसे फैसले ऑल पार्टी मीटिंग में लिए जाते हैं?
नहीं मुझे खत्म करने दीजिए,
ऐसे फैसले ऑल पार्टी मीटिंग में लिए जाते, लिए जा सकते हैं? लीक नहीं हो जाएंगी ये खबरें? आप कैसी बात कर रही है महुआ मोइत्रा जी मैडम?
एक मिनट, एक मिनट, नहीं मैं कैसे बात नहीं कर रही हूं, मैं इकोनॉमिस्ट हूं। एक नंबर आपने जो कहा, अगर ममता बनर्जी ऐसे फैसला लेती, ममता बनर्जी ऐसे फैसला कभी नहीं लेती। और 2012 में आरबीआई गवर्नर और हमारे फाइनेंस मिनिस्टर 2012 में they thought about demonetization, उन्होंने सबने कहा कि इम्पॉसिबल इंडिया में इन्होंने नहीं किया। एक नंबर एक, और ये जो है अगर नब्बे प्रतिशत पैसा बका, एक खत्म करने, खत्म कर, अमित जी आप बोलिए, फिर आप बोलिए, आप क्यों बुलाते, खत्म करने दीजिए ना बात, खत्म करने दीजिए बात।
But that government has changed now. वो सरकार बदल गई है 2014 के अंदर। ये सरकार का प्रोगेटिव है, जो, जो रनिंग गवर्नमेंट है उसका प्रोगेटिव है ये। ओके महुआ जी,
रोज दिन अमित जी ये तो आप तमाशा बना रहे थे, आप चीखते, हमको चिल्लाते, फिर कहते आप क्यों चीखते। आप तय कर लीजिए आप सभ्य ढंग से डिबेट करेंगे या नहीं करेंगे, आंसर करने नहीं देते तो ठीक है, तो कर, तो मुझे please then wait, wait till I finish before you make your counter point.
नहीं नहीं, मैं तो सभ्य ढंग से डिबेट कर रहा हूं, but there is a counter point. Counter point होगा तो बोला जाएगा। Okay
We have all been in debate, let us finish.
okay, 40 second for you Mahua, complete yourself, 40 second.
Okay, okay, yes. So that, that is the, okay, the point is this, the point is this, that the, the, this decision, ये जो Demonetization का सिद्धांत इन्होंने किसके, ये किसके लिए लिया है? अगर 90% काला धन देश के बाहर है, वो 10% जो देश में है वो बेनामी प्रॉपर्टी और सोना पे है, तो ये किस पे लड़ाई जारी कर रहे हैं, किस पे कर रहे हैं?
जी जी,
ये जो आज जो साधारण लोग, साधारण लोग खुद के पैसा ये जो लेना, ये अपना संवैधानिक अधिकार है, राइट टू प्रॉपर्टी आर्टिकल 300 ए है। ये जो रो, रोजी रोजगार ये खवा, ये खो के ये जो लाइन में खड़े हुए हैं, ये उनका मौलिक अधिकार है, फंडामेंटल राइट है, राइट टू लाइवलीहुड।
मैं
तो आप किसके बात कह रहे हैं यहाँ पे?
सम, सम, संबित पात्रा रिएक्ट करना चाह रहे हैं।
ये चर्चा बिना ऐसे कर लिया,
अब मैं आ सकता हूं,
सम, संबित पात्रा 30 सेकंड में आप पॉइंट अपना रखिएगा, 30 सेकंड में, 30 से 35 सेकंड, रिक्वेस्ट है मेरी
नहीं, नहीं, मुझे 40 सेकंड दीजिए, चार लोग मेरे खिलाफ बोल रहे हैं।
जी। आप, आप 40 सेकंड लीजिए, लेकिन 40 सेकंड मतलब 40 सेकंड, रिक्वेस्ट है मेरी।
देखिए नंबर
एंकर तो आपके पास है।
ठीक है, नंबर वन, आप देखिए मैं अधीर रंजन चौधरी जी का जवाब देना चाहूँगा। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री यहाँ रोते हैं, प्रधानमंत्री वहाँ रोते हैं। देखिए सोनिया जी भी तो रोई थी, वो कब रोई थी? जब आतंकवादी मारे गए थे बाटला हाउस में। फर्क है किसकी संवेदना कहाँ है, उनकी संवेदना आतंकवादियों में है, जब आतंकवादी मारे जाते हैं तो वो तीन दिन तक रोती हैं।
जी
प्रधानमंत्री की संवेदना जनता के साथ है, जनता कभी भी परेशान होती है देश के बारे में सोचकर वो भावुक होते हैं, ये फर्क है। दूसरी बात है, अभी मोइत्रा जी कह रही थी कि इसमें छह परसेंट कैश ही इसमें है, कैश में है ब्लैक मनी, आप बेनामी प्रॉपर्टी का क्या कर रहे हैं, उस पर अटैक करिए, बुलियन अर्थात गोल्ड को अटैक करिए। मैं बता रहा हूं आपको, बेनामी प्रॉपर्टी पे भी अटैक होगा, सावधान। जो आप लोगों ने नकली नकली पैसे से खरीद रखा है ना ये प्रॉपर्टी, आज सावधान कर रहे हैं हम लोग आपको, और यह भी बता रहे हैं तब भी आप लोग सड़क पे प्रदर्शन कर रहे होंगे, लूट लिया रे हमारी बेनामी प्रॉपर्टी भी, हमारी बेनामी प्रॉपर्टी को भी देश के नाम कर दिया, हमने जनता से लूट के बेनामी प्रॉपर्टी बनाया था, ले लिया देश ने हमसे।
जी
उस समय भी आप धरना प्रदर्शन ही कर रहे होंगे, आज तो डिमांड कर रहे हैं।
Sambit, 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 hold on, I want to counter you here. Sambit, बिल्कुल आप आप अगर आप बेनामी प्रॉपर्टी पे कार्रवाई करना चाहते हैं करें, ये आपका प्रेरोगेटिव है, nobody is stopping you, but tell me one thing, it is not prerogative of the government. ये सरकार की जिम्मेदारी नहीं है कि देश की संसद चले। और क्या आपको लगता नहीं है विपक्ष जो डिमांड कर रहा है, विपक्ष डिमांड कर रहा है प्रधानमंत्री संसद में बयान दे, अगर प्रधानमंत्री संसद में बयान देंगे और विपक्ष की नोट leela समाप्त हो जाएगी तो इसमें हर्ज क्या है? 30 seconds, answer that, answer that Sambit, specific question, straight question.
मैं आज आप मैं इसका उत्तर दे रहा हूं। देखिए देखिए, सरकार चाहती है कि संसद चले। सबसे बड़ा उदाहरण है कि माचिल में एक हमारे शहादत प्राप्त सैनिक जवान को म्यूटिलेट कर दिया गया।
जी
सरकार चाहती थी इन पे डिबेट और डिस्कशन हो, नहीं होने दिया इन लोगों ने। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने क्या कहा? कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा ये क्या जवान तो मरने के लिए होते हैं, फायरिंग तो रोज होती रहती है, Demonetization ज्यादा जरूरी है।
ओके, पर अगर प्रधानमंत्री बोल देंगे, प्रधानमंत्री बोल देंगे तो विपक्ष शांत हो जाएगा, आपको ऐसा लगता है संबित?
इस प्रकार
10 सेकंड.
जिसके क, जिसके करोड़ों खरबों रुपए कोरे कागज हो गए हैं ना, प्रधानमंत्री बोल देंगे तो इनकी और दशा खराब हो जाएगी।
Okay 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 Adhir Adhir Ranjan Chowdhury react to this, he wanted to react. Adhir Ranjan Chowdhury, 40 seconds time with you. Adhir Ranjan Chowdhury react.
मैं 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 संबित मैं संबित मैं संबित मैं संबित पात्रा जी को बीच बीच में उनका कमेंट सुनता था, बड़े अच्छा लगते थे, लेकिन आज न जाने वो क्यों ऐसे बिखरे हुए बात करते हैं।
नहीं नहीं, वो सच बोल दिया ना, थोड़ा ज्यादा सच बोल दिया।
संबित पात्रा जी आपको याद दिला दे, मैडम सोनिया गांधी जी की मादर इन लॉ, नहीं नहीं, मैडम सोनिया गांधी जी को मादर इन लॉ ये देश के लिए शहीद हुई, उनकी हस्बैंड ये देश के लिए शहीद हुई, ये तो आप थोड़ा याद में रखिएगा।
नहीं, मदर इन लॉ को मैं क्या क्या करूं? जब सोनिया गांधी जी बाटला हाउस के लिए रो रही थी, मदर इन लॉ को
उनको 20 सेकंड तो
और ये
मैं क्यों याद करूं?
दीजिए, अधीर रंजन को 20 सेकंड दीजिए, फिर आप काउंटर करिएगा संबित।
बात है, और और ये और ये और ये और ये बात है कि और ये बात है कि आज तक बीजेपी की कोई नेता कहिए, कोई पूर्वजों कहिए, हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए ना हिंदुस्तान के लिए काम किए हैं, उनकी आप दलाली कर रहे हैं।
हाँ हाँ ठीक है।
मेरा कहना यह है कि मोदी जी आठ तारीख को ये कहे थे, मोदी जी मोदी, मोदी जी, मोदी जी आठ तारीख को कहा था कि दो दिन के अंदर सारे चीज सामान्य हो जाएगी।
सोनिया गांधी जी के पिताजी और माताजी किसके लिए लड़ रहे थे? आप ये बताइए, सोनिया गांधी जी के पूर्वज वो कौन से गांव से लड़ रहे थे हिंदुस्तान के लिए, मुझे ये बता दीजिए, मैं डिबेट छोड़ दूंगा। सोनिया जी की माता पिता हमारे देश के लिए लड़ रही थी। अरे मेरे माता पिता मेरे पूर्वज सोनिया गांधी जी के पूर्वज के खिलाफ लड़ रहे थे।
आपका गृह मंत्री ये कह रहे थे कि एक महीने के अंदर सारे सामान्य हो जाएगी।
बड़ा मेरे पूर्वजों को गाली देने आ गए आप लोग। मेरे पूर्वज सोनिया गांधी जी के पूर्वज के खिलाफ लड़ रहे थे अधीर रंजन जी।
वित्त मंत्री जी कह रहे थे कि दो तीन हफ्ता के अंदर सारे सामान्य हो जाएगी, और नरेंद्र मोदी जी कह रहे हैं कि पचास दिन के अंदर सब कुछ सामान्य हो जाएगी, और एक्सपर्ट लोग कहते हैं कि सात महीने की बाद सामान्य होने की संभावना है।
बड़े कहा हिंदुस्तान के पूर्वजों को गाली देते हैं।
तो हम लोग किसके ऊपर भरोसा करें? हम लोग क्या प्रधानमंत्री जी के ऊपर भरोसा करें या वित्त मंत्री जी के ऊपर भरोसा करें या गृह मंत्री के ऊपर भरोसा करें या एक्सपर्ट के ऊपर भरोसा करें?
आप राहुल गांधी पे भरोसा मत करिए, बाकी सब ठीक हो जाएगा, चिंता मत करिए।
आप कह दो कि किसका भरोसा करें। तो इसलिए इसलिए हम ये चाहते थे कि सदन में बहस हो, ये बहस में सारे कुछ चर्चा हो।
आप सिर्फ राहुल गांधी पे भरोसा मत करिए, प्रधानमंत्री पे भरोसा रखिए, सब ठीक हो जाएगा।
नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी अकेले ये डिसीजन लिया था, ये जंग छेड़ा है, इसलिए उनको ये जवाब देना चाहिए। वो आए, हम सबसे बात करें, हमारा हमारा जो हमारा जो पीड़ा है वो वो सुने, आम जनता के लिए हमारा जो रवैया है वो उनका कान में पहुंचे और
वो पीड़ा तो हमको पता है, बताया तो पीड़ा मैंने अभी, वो पीड़ा
जी
वो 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 उनके उनकी जवाब वो, वो उनके जवाब दे।
पता है, पता है पीड़ा।
यही तो हमारा मांग है।
मैं मैं रुक करता हूं
हमारा जो मांग है ये मांग क्या असंवैधानिक है? हमारा जो मांग है ये का इलेजिटिमेट है? हमारा जो मांग है ये का अनकॉन्स्टिट्यूशनल है? मैं
जी।
हो, हो गया, हो गया, बहुत मांग हो गया।
ये पूछना चाहता हूं बीजेपी वालों से।
अब मैं थोड़ा पीड़ा के बारे में बोलना चाहता
हम लोग तो ये चाहते थे कि एडजॉर्नमेंट
मैं मैं मैं
हूं।
मोशन के तहत ये चर्चा हो।
Sambit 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 your time will come Sambit your time will come.
ये एडजॉर्नमेंट मोशन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन डिवाइस कॉन्स्टिट्यूशनल डिवाइस है।
मेरे को आशीष खेतान के पास जाना है। अधीर रंजन जी,
एडजॉर्नमेंट मोशन ये कॉन्स्टिट्यूशनल डिवाइस है, हमारा पार्लियामेंट्री डिवाइस है। अगर हम एडजॉर्नमेंट मोशन मांगे तो इसमें आपको नाराजगी की क्या जरूरत है और इसमें इलेजिटिमेसी क्या है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल क्या है, ये आप बता दो।
बहुत सारे सवाल मुझसे पूछे गए, मुझे थोड़ा वक्त दे
सिर्फ ये बता दो कि हमारा
ओके ओके नहीं नहीं
दीजिए
जो मांग
Sambit Sambit you have
आशीष जी, ये ये
एडजॉर्नमेंट मोशन के ऊपर चर्चा
got Sambit,
महत्वपूर्ण सवाल पूछे गए।
हो, इसमें हमारा गलती क्या है?
आपको टाइम मिला है, भरपूर टाइम मिला है, लेकिन let me get Ashish Khetan now. You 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 answer both, आप दोनों का जवाब दीजिएगा।
जी जी
आशीष खेतान ने भी आप इस पे सवाल खड़ा करना है, उसने किसी और पे सवाल नहीं खड़ा करना उन्होंने।
ठीक है।
मैं आशीष जी आपके पास आना चाहता हूं, आप बड़े वरिष्ठ पत्रकार भी रहे हैं और अब आप आम आदमी पार्टी में हैं। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, बार बार एक एक ही चीज आ रही है, बार बार एक चीज आ रही है, हम जनता के लिए कुछ कर रहे हैं। अगर जनता के लिए कर रहे हैं तो जनता सड़कों पे क्यों नहीं है? दूसरी चीज, पॉलिटिशियंस और जनता में कनेक्ट मेजर मिसिंग है, क्योंकि जो तमाम सर्वे आ रहे हैं वो कह रहे हैं कि जनता लाइन में खड़ी है, परेशान है, लेकिन सरकार के साथ है। नरेंद्र मोदी ऐप का जो सर्वे आया वो हमारे सामने है, थोड़ी देर के लिए नरेंद्र मोदी ऐप का सर्वे भी हटा दीजिए। जो बाकी न्यूज़पेपर्स के सर्वे आए हैं ज्यादातर वो सरकार के पक्ष में आ रहे हैं। My second point and which is very important, आप बार बार एक ही बात कहते हैं, अरविंद केजरीवाल के मैंने निरंतर ट्वीट देखे हैं, ये सब कुछ इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए हो रहा है, ये सब कुछ उद्योगपतियों के लिए हो रहा है। अन्ना हजारे आपकी पार्टी के गुरु, अरविंद केजरीवाल के गुरु भी इसकी तारीफ कर रहे हैं। क्या अन्ना हजारे भी कॉर्पोरेट है? अन्ना हजारे भी ब्लैक मनी होल्डर है? क्या कहना चाहते हैं? What is your point of view Ashish Khetan, over to you now.
देखिए, सबसे पहली बात मैं आज की कुछ खबरें आपको बताता हूं कि एक मवई बुजुर्ग गांव है बांदा डिस्ट्रिक्ट में, वहां पे सुरेश नाम के लड़के ने, जो एक डिग्री कॉलेज में पढ़ता था, फीस नहीं ले पाने के कारण, बैंक से फीस नहीं निकाल पाने के कारण उसने आत्महत्या कर ली। एक और किसान ने अमृतसर जिले से आज पंजाब से खबर आई है कि वो बीज न लेने के कारण उसने आत्महत्या कर ली। अभी तक 70 से 75 मौतें हो चुकी हैं। आपने अपने कार्यक्रम में शुरुआत में कहा कि ये फैसला इस तरीके का ऑल पार्टी मीटिंग में नहीं लिया जा सकता है और इसको खुफिया रखना पड़ता है। मैं आपकी बात से सहमत हूं, लेकिन मैं एक बात पूछना चाहता हूं कि जब प्रधानमंत्री ये फैसला ले रहे थे तो पंक्ति में खड़ा आखिरी व्यक्ति उनकी निगाहों में था कि नहीं था? और अगर नहीं था, और अगर था तो क्यों नहीं उन्होंने इंश्योर किया कि छोटे से छोटा गांव हो, छोटे छोटा कस्बा हो, वहां पर हर आदमी को पैसे पहुंच जाएं।
आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। आशीष जी, आशीष खेतान साहब, आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। बड़ी साफ गोई से आपने बांदा आप चले गए, अन्ना हजारे को आप भूल गए। बड़ी साफ गोई से बांदा आप चले गए, अन्ना हजारे को आप भूल गए। जरा 20 सेकंड मेरे सवाल का जवाब भी दे दीजिए, जो सवाल मैंने पूछा आपसे। आशीष जी,
मैं उसके उस पर भी आता हूं। अब आपने बात करी कि जनता और नेताओं के बीच में डिस्कनेक्ट दिख रहा है, मैं, मैं बात खत्म कर लूं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
देखिए, इस बात से कौन इनकार कर सकता है कि भारतीय जनता पार्टी को 31% वोट मिला था 2014 में, 72 सीटें मिली थी उत्तर प्रदेश से। लोगों ने बड़ी उम्मीदों से नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बना के भेजा था।
ओके,
उम्मीद क्या थी कि मोदी देश के उन 100-200 लोगों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे जिनके पास काला धन है, जिन्होंने बाहरी बैंक खातों में अपने पैसे जमा कर रखे हैं। ये कौन सी, उनकी सूची इनकम टैक्स के पास है, सीबीआई के पास है, उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं जिन्होंने हजारों हजारों करोड़ रुपए डकार लिए हैं? उनकी कार्रवाई क्यों, उनके ऊपर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है?
मैं मैं ओके, संबित पात्रा रिएक्ट कर रहे हैं।
800 खाताधार जिनके HSBC में अकाउंट है Switzerland में, उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है?
Sambit Patra, now your turn. Okay, Ashish, Ashish Khetan, अधीर रंजन चौधरी, आपने अपनी बात कह ली। ओके, संबित पात्रा
देखिए, मैंने बड़े ध्यान से दोनों को सुना है, उत्तर देता हूं।
जी।
नरेंद्र मोदी जी ने शुरू से ही ब्लैक मनी के खिलाफ जिस प्रकार की मन मानसिकता रखते हुए काम किया है वो अपने आप में अद्वितीय है और अद्भुत है। तीन सुप्रीम कोर्ट के कहने के बावजूद तीन वर्ष बीत गए, एसआईटी तक का गठन नहीं किया कांग्रेस की सरकार ने। ढाई दिन के अंदर नरेंद्र मोदी ने एसआईटी का गठन किया। जो जो डायरेक्शन सुप्रीम कोर्ट ने दिया हमने वो सब फॉलो किए। एचएसबीसी बैंक के नाम रिलीज हुए, हमने उस पर इन्वेस्टिगेशन बैठाया जिसका मॉनिटरिंग सुप्रीम कोर्ट कर रही है।
संबित,
नहीं, बोलने दीजिए, बहुत सारे सवाल उठे हैं, मुझे बोलने दीजिए।
संबित, राहुल गांधी, राहुल गांधी कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री संसद आने से डर रहे हैं।
नहीं नहीं, राहुल गांधी को छोड़ दीजिए। राहुल गांधी क्या बोल रहे हैं, देश इससे कंसर्न बिल्कुल नहीं है। He is a non issue. Issue पे डिबेट करिए, ब्लैक मनी पे डिबेट करिए।
आपने लिस्ट जमा किया है सुप्रीम कोर्ट में, जिनका आप स्विस बैंक में जिनका नाम है उनका उनका नाम उनका नाम आप आम जनता के सामने रखे हैं।
सर देखिए, मैं आपके बीच में नहीं बोल रहा था, मुझे मौका मिला है बोलने के लिए। I don't want to waste my time on Rahul Gandhi. मुझे मुद्दे पे आने दीजिए, मुझे मुद्दे पे आने दीजिए।
जिन जिन लोगों को बैंक बैंक से पैसा उधार लिया और वापस नहीं दिया, उनको नाम आपने आम जनता के सामने रखे हैं, आपने सारे छुपा रहे हैं।
नंबर टू नंबर टू आप देखिए अभी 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 अधीर रंजन चौधरी जी ने कहा, अरे सो सुप्रीम कोर्ट ने उसे अपने पास मंगा लिया, आप सुप्रीम कोर्ट का कंटेम्प्ट कर रहे हैं।
जिन लोगों को, जिन लोगों का पास काले धन है उनका नाम आप उनका नाम आप क्यों नहीं आम जनता के सामने पेश करते हैं?
सुप्रीम कोर्ट ने, अरे सुन तो लीजिए, आप आप कुछ पढ़ के नहीं आते हैं, प्रिपेयर करके आइए।
सुप्रीम कोर्ट में आप क्यों नहीं नाम पेश करते हैं?
सुप्रीम कोर्ट डिक्लेयर नहीं कर रही तो हम क्या करेंगे?
ये आम लोगों को गुमराह मत करो, आम लोगों की गुमराह मत कीजिए आप।
सुप्रीम कोर्ट ने कहा लिफाफा में हमको दे दीजिए, सुप्रीम कोर्ट को दे दिया गया है नाम।
आप सौरभ सौरभ पटेल गुजरात में क्या किए हैं?
अरे ये कुछ पढ़ के नहीं आते हैं।
आपका मंत्री सौरभ पटेल गुजरात में क्या किए हैं, आप खुद बताओ।
अरे सर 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 मैं आपकी पीड़ा, ओहो ठीक है ठीक है, बताइएगा आपके समय में, आपके समय में बताइएगा, अभी बैठ तो जाइए।
आपका मंत्री सौरभ पटेल गुजरात में क्या किए हैं, इसके बारे में कुछ कहो आप। अरे
अधीर अधीर जी
ये
अरे संबित पात्रा
अधीर जी
ये क्या हो गया इनको,
जी,
10 सेकंड दीजिए।
एक सर सर ये
हाँ को हाँ कहो, ना को ना
अधीर रंजन चौधरी
एक्साइटमेंट क्या हो गया इनको, ये अचानक
कहो।
10 सेकंड दीजिए।
कांग्रेस के खिलाफ
ऐसे क्यों हो गए?
देखिए दो पॉलिटिकल
बहुत सारे आप लोग
नहीं ये
पार्टी ने सवाल खड़ा करा है,
इल्जाम लगाया था
अचानक ऐसे क्यों हो
मैंने भी एक
कि कांग्रेस
गए अधीर रंजन जी?
सवाल पूछा है, 20 सेकंड मिलने
कोयला चोर है,
सब सब ठीक है
चाहिए।
कांग्रेस टेलीकॉम चोर है।
ना?
आज
संबित
सब ठीक है?
ढाई साल ढाई साल आपको
पात्रा 20 सेकंड्स।
नहीं ये ट्वेंटी सेकंड में तो दस सेकंड चला गया इनके साथ, ये क्या हो गया इनको?
खत्म हो चुके हैं। इस बीच इस बीच टेलीकॉम स्कैम, कोयला की स्कैम के बारे में क्या सबूत लाए आपने?
तबीयत ठीक है इनकी?
हम लोग जेल में जाना चाहते हैं, हम लोग जेल में जाना चाहते हैं, लेकिन टेलीकॉम स्कैम, कोयला स्कैम के बारे में क्या कुछ लाया है आपने?
ओ, ओ आप जेल जाना चाहते हैं? क्या बोल रहे हैं ये सब? अ, क्या बोल रहे हैं? इनको जरा चुप कराइए, तबीयत खराब हो जाएगी, देखिए ठीक बात नहीं है।
आपने कहा था कि हर आदमी को जेब में पंद्रह लाख रुपया आप भर
मैं रिक्वेस्ट करता हूं हम
अरे अरे ये,
दोगे,
लोग इस डिबेट को
ये अधीर रंजन जी हम आपको
एक
डिबेट को
चाहते हैं ऐसे तबीयत ठीक हो जाए।
छह दिन के अंदर।
अरे तबीयत मत
डिबेट को नोटबंदी पर रखें। ओके संबित पात्रा 10 सेकंड, संबित पात्रा 10 second, not more than that, 10 second reply.
Sir, हाँ देखिए देखिए मैं इतना कहना, अधीर रंजन चौधरी जी ने कहा प्लीज हमारी पीड़ा तो समझिए, पीड़ा समझ रहा हूं सर। पांच हजार करोड़, पांच हजार करोड़ रुपए के गबन के कारण आज मां बेटे दोनों एक्यूज नंबर वन और एक्यूज नंबर टू आज बेल पे बाहर हैं। कहीं तो ये पैसा रखा क्यों नहीं है?
ये डिबेट का टॉपिक नहीं है सर। देखिए मैंने आपको
काला धन है कि नहीं? ये पांच हजार करोड़ रुपए काला धन है कि नहीं?
ओके ये अब मैं ब्रेक लेता हूं, अब मैं ब्रेक अब, अब मैं ब्रेक ले लेता हूं, अब मैं ब्रेक ले लेता हूं।
इनकी
ये डिबेट ये डिबेट का टॉपिक नहीं है, लेकिन जन जन की बात के अंदर लोग नरेंद्र मोदी के साथ आके खड़े हो रहे हैं, लेकिन विपक्ष है जो नरेंद्र मोदी के विरोध में आके खड़ा हो रहा है। तो इसी पर Aar Paar हो रहा है। और ब्रेक के बाद वो कंक्लूजन जो कोई नहीं देता वो Aar Paar देता है, ब्रेक के बाद देंगे। आप देख रहे हैं Aar Paar और एंड में कंक्लूजन। कांग्रेस कहती है कि जेपीसी की जांच होनी चाहिए नोटबंदी की, टीएमसी कहती है कि नोटबंदी का फैसला वापस ले सरकार, आम आदमी पार्टी कहती है रोल बैक कर रही करे सरकार, समाजवादी पार्टी कहती है फैसला सही है, केंद्र की तैयारियों पर सवाल है, नोटबंदी की फैसले की जेपीसी जांच हो, ये बीएसपी कहती है। विपक्ष एकजुट भी है लेकिन अलग अलग भी है। लेकिन एक बात है कि ये मोदी वर्सेस समूचे विपक्ष की लड़ाई है। लड़ाई ये इसीलिए है कि नरेंद्र मोदी को इसका बड़ा पॉलिटिकल फायदा ना मिल जाए, या फिर ये लड़ाई इसलिए है कि जनता को कुछ भेद ना मिल जाए। ये बड़ी बात है और आज का विश्लेषण यही कहता है, आज का कंक्लूजन यही कहता है। फिलहाल इतना ही, लेकिन आप देखते रहिए News18India, क्योंकि ब्रेक के बाद होगा हम तो पूछेंगे सुमित के साथ।